Hello friend, this side Gurveer. तो आज हमारी वीडियो की टॉपिक है कि मीडिया से सुप्रीम कोर्ट क्यों नाराज़ चल रहा है, और इस वीडियो में हम आपको प्रॉपरली बताएंगे कि उस समय सुप्रीम कोर्ट में किस तरीके से बहस बहस जो आर्ग्यूमेंट हुई थी वो स्टार्ट हुई थी और क्या सॉलिसिटर जनरल ने कहा और constitutional bench justice Y V Chand D Y Chandrachud और साथ में के एम जोसेफ थे और उन्होंने क्या उस पर टिप्पणी की। हम आपको एक एक चीज़ बहुत क्लियर और बहुत ईजी वे में बताएंगे। हमारी वीडियो का सिर्फ एक ही मकसद होता है कि आप तक बहुत ही फैक्ट और फिगर्स के साथ आप तक न्यूज़ पहुंचे और आपको क्लियर पता हो कि इस समय लेटेस्ट चल क्या रहा है और उसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि आम लोग मीडिया पर विश्वास करते हैं और आंखें बंद कर कर उन पर देखते रहते हैं कि मीडिया कहीं सच ही बता रहा है। पर आपने, मैं आपको एग्जाम्पल के सुशांत वाला केस देखा होगा आपने, रिया और सुशांत का, आम लोग सभी वाकिफ़ होंगे किस तरीके से एक ट्रायल चल रहा था मीडिया में। आपने देखा होगा किस तरीके से मीडिया एक ट्रायल कंडक्ट कर रहा था, विटनेसेस उसके गवाहों को टीवी पर बुलाया जा रहा था। अल्टीमेटली आप सोचिए कि एक्यूज्ड का जो काउंसिल है बाद में कितनी प्रॉब्लम उसको फेस करनी पड़ेंगी। आप एक विटनेस को, वो लोग पहले ही तैयार हैं उस चीज़ के लिए कि उनका विटनेस क्या कहने वाला है, क्योंकि वो टीवी पर तो कह ही चुका है, तो इतना हाईलाइटेड केस था, तो पता नहीं, समझ नहीं आता है मीडिया इसमें इतना इतना इंटरफेयर कर रहा था एक टीआरपी के लिए कि लोग उसमें एक कहानी बना दिया था। Ultimately it's like an episode, आप जैसे एक एपिसोड देखते हैं टीवी पर डेली क्या हो रहा है, सुशांत आज केस में क्या हुआ, रिया आज कहाँ है, क्या कर रही है, तो क्या बना दिया था केस का आप लोग अच्छी तरह जानते हैं। तो चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। टॉपिक हमारा जो है आज का वो है कि मीडिया से सुप्रीम कोर्ट क्यों नाराज़ चल रहा है और क्या मीडिया से क्या ऐसा किया मीडिया ने जो सुप्रीम कोर्ट ने उसमें इंटरफेयर किया है। तो हम बात करते हैं 15 सितंबर 15 सितंबर 2020 there is an argument in a media, there is an argument in a Supreme Court कि मीडिया पर किस तरीके से ट्रांसपेरेंसी लाई जाए, सेल्फ रेगुलेशन तैयार किए जाएं और मीडिया के ऊपर एक तरीके का मीडिया को जवाब दे मीडिया की हमारे स्टेक होल्डर्स जो हमारे चैनल्स पर स्टेक होल्डर्स हैं उनका पैटर्न, वो किस तरीके से पैसा उनमें निवेश किया है उन्होंने, मतलब अल्टीमेटली एक चैनल पर एक ऐड क्यों ज़्यादा आती है और एक चैनल पर वही ऐड कम क्यों आती है। तो इन चीज़ों के सब चीज़ों का सुप्रीम कोर्ट ने जवाब मांगा है। और सेल्फ रेगुलेशन एक तरीके की कमेटी तैयार करे, सेल्फ रेगुलेशन मतलब उसी के मीडिया के लोग उसमें कमेटी में हो और वो खुद बताएं कि किस तरीके का एक इस किस तरीके की एक दायरा बनाना चाहिए एक मीडिया के ऊपर, मीडिया किस दायरे में काम करे। तो हम बढ़ते हैं पिटीशन की तरफ, जो पिटीशन हाई कोर्ट में दायर की गई थी पिटीशन जो दायर की गई थी वो फिरोज़ इकबाल खान, फिरोज़ इकबाल खान एडवोकेट थे, लॉयर थे इस, इस पिटीशन, इस पिटीशन जिनके द्वारा डाली गई थी। ये पिटीशन इसलिए डा-, डाली गई थी, मैं रीज़न बताता हूँ। सुदर्शन चैनल पर एक प्रोग्राम आने वाला था, एक प्रोग्राम का प्रसारण होने वाला था जिसका नाम था यूपीएससी जिहाद। इसके पीछे रीज़न ये था कि क्योंकि जामिया से आपने स्टूडेंट्स देखा होगा, उन्होंने मेहनत की थी, उन्होंने यूपीएससी क्लियर किया और वो आईएएस ऑफिसर हैं, कोई किसी रैंक पर होगा आज। तो अल्टीमेटली इस ये एक रीज़न था कि भाई जामिया के स्टूडेंट्स क्यों आ रहे हैं। तो एक यूपीएससी जिहाद का एक प्रोग्राम तैयार किया, सुदर्शन टीवी उसको दिखाने वाला था, पर उससे पहले एक पिटीशन दायर की फिरोज़ इकबाल खान ने और वो हाई कोर्ट में दी। हाई कोर्ट ने इस पर कोई टिप्पणी ना करते हुए उसे खारिज कर दिया और जैसे ही खारिज किया वो उसको सुप्रीम कोर्ट लेकर गए फिरोज़ इकबाल खान, उनके साथ अमिताभ पांडे और स-, अ, एक साथ में अमिताभ पांडे थे और साथ में नवरेखा, नवरेखा शर्मा थी। नवरेखा शर्मा ने साथ में उनके एक कॉन्स्टिट्यूशनल कंडक्ट का ग्रुप है उनका एक, जिसमें वो, अ, अ, मतलब कि वॉइस रेस करते हैं कोर्ट के सामने कि ये टॉपिक पर मतलब आवाज़ उठाते हैं अल्टीमेटली एक लोगों के लिए। तो उसी के साथ when court ordered for the right to speech, मतलब उस, उन, उन्होंने साथ में कोर्ट के सामने एक प्रश्न खड़ा किया कि अगर court right to speech, right to speech और एक मौलिक अधिकार में एक आदमी को बोलने, कितना बोलने का अधिकार है और उसको जवाबदेही कितनी देनी है, उस पर अगर बात कर सकता है तो एक कोर्ट हेटेड, एक नफरत स्पीच जो चैनल्स मीडिया आजकल प्रोवाइड कर रहा है, तो उस पर एक प्रश्न चिन्ह उन्होंने लगाया कि कोर्ट उस पर बात क्यों नहीं करता है। वो जो हेटेड स्पीच, नफरत की स्पीच फैलाई जा रही है एक मीडिया चैनल के द्वारा, कोर्ट उस पर क्यों नहीं बात करता। तो इसी के साथ, अ, क्या ऐसे मानक, उसी के साथ कोर्ट ने यह भी कहा कि, कि सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले उनको नोटिस भेजे हैं। इसमें सु-, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस भेजा है तीन, अ, चार पार्टीज को, government of India, second is Sudarshan channel, third is, uh, council, media council of India, uh, press council of India और साथ में news broadcast, news broadcast association को भी भेजा है इसके साथ, और उनको ये कहा है कि ये प्रोग्राम वहीं पर ही स्टॉप किया जाए और इसका टीवी पर कोई प्रसारण ना किया जाए। के एम जोसेफ ने जब ये कोर्ट का, कोर्ट में आर्ग्यूमेंट स्टार्ट हुआ सुप्रीम कोर्ट में, तो के एम जोसेफ ने सबसे पहले ये बात कही कि कई बार पैनलिस्ट को बोलने की इजाज़त नहीं दी जाती, ज़्यादातर समय एंकर ही बोलते हैं और पैनलिस्ट की आवाज़ को म्यूट कर दिया जाता है। आपने अक्सर टीवी चैनल देखते हैं, उस पर आप देखते होंगे कि एक टाइम पे एंकर ही अपनी बात ज़्यादा कहता है और पैनलिस्ट जो होंगे उनकी आवाज़ को म्यूट कर दिया जाता है। इसी के साथ जस्टिस के एम जोसेफ ने यह भी कहा कि मीडिया की स्वतंत्र, स्वतंत्रता नागरिक की ओर से है। उस, उसके बाद D Y Chandrachud, justice D Y Chandrachud ji ने यह कहा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की शक्ति बहुत बड़ी है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया विशेष समुदाय या समूह को लक्षित करके केंद्र बिंदु बना सकता है। इसी के साथ उन्होंने कहा प्रतिष्ठा की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचा सकता है, छवि धूमिल की जा सकती है। तो ये सब चीज़ें आज आजकल आप देख भी रहे हैं कि मीडिया कितना ये चीज़ों में इंटरफेयर करता है। जिस तरीके से रिया एक रिया और सुशांत का केस था, वो लोग तो आप इंडिया का बच्चा बच्चा जानता होगा कि उस केस में क्या हो रहा है। एक एपिसोड बना दिया था उन्होंने अल्टीमेटली, जो मैंने आपसे शुरू में बात की थी। साथ ही में इसे कैसे नियंत्रित करें या क्या राज्य, मतलब इसको नियंत्रित कैसे किया जाए, क्या राज्य इसमें हस्तक्षेप क्यों नहीं लेता, राज्य इसमें गाइडलाइंस क्यों नहीं बनाता एक मीडिया की। उसी के साथ क्या ऐसे मानक नहीं होना आ, होना चाहिए जिन्हें मीडिया स्वयं लागू करे, क्या ऐसे मानक नहीं होने चाहिए जिन्हें मीडिया स्वयं लागू करे। और जो अनुच्छेद 19, अल्टीमेटली आपको पता है आर्टिकल 19 में right to speech, 19 sub clause 1 में पावर दी गई है right to speech and expression की, यानी बोलने की आज़ादी के बरकरार रखे। तो इसी पे सॉलिसिटर जनरल ने बहस में कहा कि media is supreme, journalist is supreme. I don't know in India, India is a democratic country और मीडिया कब से सुप्रीम हो गया, हमने तो आज तक कॉन्स्टिट्यूशन को ही सुप्रीम सुना था। और जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने आगे से कहा, he is saying that Sushant Sudarshan TV news news channel said that only one religion. उन्होंने कहा कि न्यूज़ चैनल जो uh, सुदर्शन न्यूज़ चैनल है वो कैसे कह सकता है ये चीज़ कि एक एक रिलीजन को ही प्राथमिकता मिल रही है यूपीएससी में आने पे, मतलब इतने बड़े एग्जाम पे भी आप प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं। और उसी के साथ उन्होंने कहा कि कि विदाउट फैक्ट एंड फिगर आप एलिगेशन कैसे लगा सकते हैं कि यूपीएससी मर एक एक ही रिलीजन आगे आ रहा है, आप कैसे विदाउट फैक्ट्स एंड फिगर आप कैसे ये चीज़ कर सकते हैं। क्या मुक्त क्या मुक्त समाज में ऐसे कार्यक्रम की अनुमति दी जा सकती है, ये एक प्रश्न justice T D Y Chandrachud ji ने किया। उसी के साथ उन्होंने किया कि कि हम ये नहीं कहते कि स्टेट इसमें अमेंडमेंट्स लाए, बट स्टेट को कुछ गाइडलाइंस लानी चाहिए, क्योंकि फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने के लिए it's not a easy task, एक इजी टास्क नहीं है, इसमें बहुत सारी प्रोसेस होती है। तो उसी के साथ supreme court made up, supreme court ने जस्टिस के एम जोसेफ ने यह भी कहा कि कंपनी का संपूर्ण शेयर होल्डर, उन्होंने कहा कि कंपनी का संपूर्ण शेयर होल्डर पैटर्न हम हम आ, सामने लाया जाए कि एक कंपनी में स्टेक होल्डर्स कौन है, उनको किस तरीके से न्यूज़ चैनल बेनिफिट दे, न्यूज़ चैनल्स को बेनिफिट दिया जा रहा है। उस कंपनी के राजस्व मॉडल को यहाँ जांचने के लिए भी रखा जाना चाहिए, मतलब अल्टीमेटली उनको जो पैसा आ रहा है उसको भी सामने लाना चाहिए कि वो पैसा कहाँ से आ रहा है। यह भी देखना चाहिए कि सरकार एक में विज्ञापन डाल रही है और दूसरे में कम क्यों।
तो एक विज्ञापन, एक मीडिया चैनल एक चीज़ का विज्ञापन ज़्यादा दिखाता है, दूसरा कम क्यों दिखाता है, वो चीज़ें भी सामने लानी चाहिए। On this argument solicitor general solicitor general ने आगे से कहा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अलावा एक सामान्य मीडिया भी है। उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अलावा एक सामान्य मीडिया भी है जहां एक लैपटॉप और पत्रकार लाखों लोगों को अपनी सामग्री दिखा सकता है। तो उन्होंने ये आगे से कहा, उसी को जस्टिस चंद्रचूड़ ने आगे से कहा कि we are not taking and we are not talking on social media, हम सोशल मीडिया पर बात नहीं कर रहे, we are talking on electronic electronic we are not talking on social media. हम एक चीज़ की विनियमित नहीं करने का विकल्प नहीं चुन सकते क्योंकि हम सभी को विनियमित नहीं कर सकते। तो अल्टीमेटली जस्टिस चंद्रचूड़ जी ने कहा, आगे से ये टिप्पणी की कि हम एक चीज़ को विनियमित नहीं करने का विकल्प नहीं चुन सकते क्योंकि हम सभी को विनियमित नहीं कर सकते। उसी के साथ ऑन सॉलिसिटर जनरल ने आगे से कहा कि I am not talking on social media, I am talking on electronic media. मैं सोशल मीडिया पर बात नहीं, मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बात कर रहा हूँ। तो then K M Joseph told about Indian constitution. उन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन और अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में एक डिफरेंस, मेजर डिफरेंस बताया उसमें लास्ट में कि although we have borrowed the Indian uh, fundamental rights from American constitution, but, uh, but in reality if you read the American constitution fundamental rights and Indian fundamental right, they are they are uh, slightly uh, थोड़ा उसमें डिफरेंट है, डिफरेंस है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 19 अगर पढ़ेंगे, सब क्लॉज 1 पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है right to speech and expression, एक सिटीजन को right to speech and expression का दिया है। When comes to American constitution उसमें जो पावर दी गई है उसमें प्रेस प्रेस का अलग से उसमें मेंशन किया है कि right to speech to press and citizen. तो इंडिया में इस तरीके का कुछ नहीं है कि एक एक पर्टिकुलर राइट दिया गया है, उसमें कुछ गाइडलाइन सेट होनी चाहिए जिसमें एक मीडिया उसके अंतर्गत काम करे, वरना आप लोग तो देख ही रहे हैं किस तरीके से मीडिया शो कर रही थी। कोई भी ट्रायल एक्ट, एक ट्रायल तो हम कोर्ट में देखते हैं, उससे पहले ही एक मुलजिम बना दिया जाता है, तो पता नहीं विदाउट फैक्ट्स एंड फिगर कैसे एक आदमी को मुलजिम बना दिया जाता है, जबकि ये काम तो कोर्ट का है। तो मेरा मेरा मानना है कि मीडिया एक एक मिरर की तरह काम करना चाहिए एक नेशन में, उसको एक शीशे की तरह दिखाना चाहिए कि क्या चीज़ क्या रियलिटी है, बजाय कि उनको एक उनको बेनिफिट्स दिए जाते हैं कुछ पार्टीज़ के द्वारा कि मान लीजिए उनको कैश ट्रांजैक्शन नहीं होती। एक रियलिटी आपको मैं बताता हूँ, इसमें कैश ट्रांजैक्शन नहीं होती। कैश ट्रांजैक्शन के अलावा भी उनको हॉस्पिटैलिटी के बेनिफिट्स, एयरलाइंस के बेनिफिट्स, कई बेनिफिट्स दिए जाते हैं। तो वो आपको कई लोगों को जानकारी भी होगी। और सेल्फ रेगुलेशन होना ही चाहिए, एक कमेटी होनी चाहिए जो सेल्फ एक दायरा इनका क्रिएट करे कि किस दायरे में मीडिया को काम करना है। तो इसी वीडियो, इस वीडियो में बस आपको ये जानकारी देनी थी कि मीडिया आजकल क्यों नाराज़ चल रही, मीडिया से क्यों नाराज़ चल रहा है सुप्रीम कोर्ट, और कल इस पे फिर सुनवाई होने वाली है, देखते हैं अब आगे क्या होता है। तो आपको जानकारी मैं देता रहूँगा इसमें क्या होगा। धन्यवाद।